Is Hemant. आज हम टीसीएस द्वारा SSC CGL 2019 जो 2020 में हुआ था उसमें number analogy के आए हुए सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इससे आपको ये पता चल जाएगा टीसीएस किस लॉजिक किस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछ रहा है, जो आपको आने वाले एग्जाम में ज़रूर फ़ायदा पहुंचाएगा। जो एग्ज़ाम है SSC CGL, CHSL, CPO, MTS, उसके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो आप इसे पूरा देखें। इसमें number analogy के सारे क्वेश्चन जो भी आए थे वो कवर होंगे। तो और अगर आप मेरे FACEBOOK ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं उसमें आप क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हैं, वहाँ आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो उससे भी ज्वाइन करें। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो number analogy में आपको जो इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है, मैंने बेसिक वीडियो बताई है, वहाँ भी बताया, यहाँ भी बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको जो इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है वो ये है कि आपको सबसे पहले जो क्वेश्चन में देखना है स्क्वायर, क्यूब, मल्टीप्लाई, ये सारी चीज़ें ज़रूर देखनी है। सबसे पहले आपका ध्यान ये आप ये देखें, जैसे ही क्वेश्चन देखें कि हो सकता है कि कहीं क्यूब के अगल बगल या plus one plus minus square के अगल बगल, ये चीज़ें आपको ज़रूर देखनी है। इससे आपका क्वेश्चन ईजिली सॉल्व होगा, आपके लॉजिक जल्दी से आपको समझ में आ जाएगी। और तीसरी बात, अगर four digit, five digit, six digit का आपका analogy का कोई क्वेश्चन है तो उसमें आपका एडिशन और सब्सट्रैक्शन हो सकता है। ये मैंने बेसिक वीडियो में भी बताया था और यहाँ पर मैं बता रहा हूँ। और जो भी नए लॉजिक आएंगे वो आप धीरे धीरे देखते रहेंगे। तो आप देख शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है 469। यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में जो पूछा जाता है इसमें यह पूछा जाता है उस विकल्प का चयन करें जिस जिसका तीसरी संख्या से वही संबंध है जो दूसरी संख्या का पहली संख्या से, यानी कि यहाँ पे 69 का वो संबंध 4 से जो है वही यहाँ पे आपको बताना होता है, ठीक है, तीसरी का चौथे से। तो यहाँ पे आप देखते हैं, आपने देखा, मैंने आपको बताया कि सबसे पहले जो आपको ध्यान में रखनी बात है वो आपको स्क्वायर है। तो आप यहाँ पे देखें कि आप स्क्वायर क्यूब, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 69 है, तो आप सोच सकते हैं 4 का संबंध 69 से ऐसे हो सकता है कि क्यूब हो सकता है, ठीक है। तो आप देखें यहाँ पे 4 का, यहाँ पे हम पहले इसमें लॉजिक ढूंढने की कोशिश करते हैं। अगर आप 4 का क्यूब करते हैं तो आपको कितना मिलता है, 64 मिलता है, और 64 में 5 ऐड करते हैं तो आपको क्या मिलता है, 69 मिलता है। तो आपने देखा कि यहाँ पे आपका एक लॉजिक ये हो गया, कैसे मिल रहा है। तो आप सेम लॉजिक यहाँ देखें, फिर ऑप्शन देखें। अब यहाँ पे आप 11 का क्यूब करेंगे, 11 का क्यूब करते हैं तो आपका कितना होता है, 1331। और इसमें भी आपको यही जोड़ना है, यही पैटर्न होना चाहिए, यही analogy होती है। analogy का मतलब ही यही होता है, समानता। तो यहाँ पे आप 1331 प्लस 5 जोड़ते हैं तो यहाँ पे आपको क्या मिलता है, 1336 मिलता है। तो आप देखें इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। और लॉजिक क्लियरिटी आपको समझ में आ रही है अगर आपको बेसिक चीज़ें पता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्या है। तो यहाँ पे आप देखेंगे 7 का 329 है और 9 का। अब मैंने आपको बताया है, फिर से आप यहाँ पे क्यूब स्क्वायर देख सकते हैं, तो आपको याद होगा, आपको स्क्वायर याद होनी चाहिए। आप देखें 7 का स्क्वायर 343 होता है, तो 343 के आसपास है, यानी कि कुछ माइनस हो रहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे 7 का क्यूब करेंगे सेवन का क्यूब कितना होता है, तीन सौ तैंतालीस होता है। और इसमें से अगर आप फोर्टीन माइनस करते हैं, फोर्टीन माइनस करते हैं तो आपको तीन सौ उनतीस मिलता है। तो अब ये फोर्टीन कैसा है आप देख सकते हैं, ये सात का दुगना किया गया, सात का दुगना किया तो फोर्टीन आ गया। तो सेम लॉजिक हमें यहाँ निकालना है। तो यहाँ पे आप नौ का क्यूब करेंगे, नौ का क्यूब आपके पास कितना आता है, नौ का क्यूब आपको सात सौ उनतीस होता है, ये आपको याद होना चाहिए। और यहाँ पे अब हमें नौ का दुगना करना है, यानी कि डबल करना है, अट्ठारह माइनस करना है। तो अट्ठारह माइनस करेंगे सात सौ उनतीस में से अट्ठारह, तो आपका कितना आ जाएगा, सात सौ ग्यारह। तो आप देखें कौन से ऑप्शन में, ये थर्ड ऑप्शन में। तो आपके लॉजिक यहाँ पे क्लियर होंगे कि हम कैसे क्वेश्चन वो कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ये सारे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, ये मैंने नहीं बनाए हैं। तो यहाँ पे जो स्क्वायर क्यूब ये चीज़ें ज़्यादा आ रही हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आप देखें यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका थोड़ा सा analogy को लंबा कर दिया गया है। यहाँ पे पूछा गया उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरी संख्या से वही संबंध है जो दूसरी संख्या का पहली संख्या से है और छठी संख्या का पांचवी संख्या से है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बीच वाला बताना, तो यहाँ पे आप सोच सकते हैं क्या लॉजिक हो सकता है। यहाँ पे आप सोचें क्या लॉजिक हो सकता है। तो यहाँ पे जो लॉजिक है, एक तो आप यहाँ पे दो लॉजिक हो सकते हैं लेकिन आंसर एक ही होगा। तो यहाँ पे एक लॉजिक यह है, आप देखें आपको स्क्वायर का कितना स्क्वायर क्यूब के ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये चीज़ें आपको पहले ध्यान में क्वेश्चन करते समय सॉल्व करनी है। तो आप देखें बारह का स्क्वायर कितना होता है, फर्स्ट इसमें हम लॉजिक ढूंढते हैं। बारह का स्क्वायर आपका होता है वन फोर्टी फोर और वन फोर्टी फोर का हाफ किया गया है और हाफ करेंगे तो आपके पास कितना आ रहा है, सेवेंटी टू आ रहा है, ठीक है। यहाँ ये लॉजिक फॉलो हो रहा है तो यहाँ भी देखते हैं, यहाँ भी आप देखें बाईस का स्क्वायर करेंगे तो बाईस का स्क्वायर कितना होता है, बाईस का स्क्वायर होता है four eighty four, four eighty four का हाफ करेंगे तो आपको कितना मिल रहा है, ये संख्या मिल रही है दो दूनी चार, दो चक्को आठ, दो दूनी चार, दो सौ बयालीस मिल गया। तो सेम यहाँ भी होगा यही लॉजिक, अट्ठारह का स्क्वायर करना है, अट्ठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस होगा और इसका हाफ करना है तो हाफ करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, one sixty two, one sixty two. तो आप देखें कौन सा ऑप्शन है, तो आप देखें यहाँ पे थर्ड ऑप्शन है वन सिक्सटी टू, ये आंसर हो जाएगा। तो आपने देखा लॉजिक क्या क्या हो सकता है, एक लॉजिक और हो सकता है, ये आपके सोचने का तरीका है, बस आपका लॉजिक एक से ज़्यादा भी हो सकता है लेकिन आंसर एक ही आएगा। तो यहाँ पे आप ये भी सक, ये भी कह सकते हैं बारह को आपने छः से मल्टीप्लाई किया तो आपके पास सेवेंटी टू आया, दूसरा लॉजिक है, ठीक है। यहाँ पे बारह को छः से कैसे, बारह का हाफ से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, बारह का हाफ छः हो गया। और सेम यहाँ पे बाईस का हाफ कितना होगा, बाईस का हाफ इलेवन होगा, इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ बयालीस आएगा। और सेम अट्ठारह, तो यहाँ भी होगा अट्ठारह का हाफ कितना होगा, नौ, नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सिक्सटी टू होगा, ठीक है। बात एक ही है लेकिन सोचने के तरीके अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन आपका आंसर वन सिक्सटी टू ही आएगा। बस आपको लॉजिक ऐसा ढूंढना है जो सब में फॉलो होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट में यहाँ पे आपको बताना है यहाँ पे क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे आप सोचिए यहाँ पे क्या हो सकता है। तो यहाँ पे जो लॉजिक है मैंने आपको बताया था कि अगर फोर डिजिट सिक्स डिजिट होती है बेसिक वीडियो में तो वहाँ पे आप सम करके देख सकते हैं, यानी कि डिजिट सम करके देख सकते हैं, उसके आसपास हो सकता है। अगर यहाँ पे आप डिजिट सम करते हैं तो ये आठ दो दस उन्नीस आता है, ठीक है। उन्नीस को आप तीन से मल्टीप्लाई करते हैं, उन्नीस तीन सत्तावन, और सत्तावन माइनस चार करते हैं तो आपको कितना मिलता है, फिफ्टी थ्री मिलता है, ठीक है। तो ये लॉजिक यहाँ पे आपको समझ में आ गया, इनके बीच में क्या लॉजिक है। तो सेम यहाँ पे आप करेंगे, यहाँ पे आप डिजिट सम करेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच एक छः, चार दो छः, छः छः बारह आ जाएगा और बारह को आप तीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो बारह तीन चौबीस, बारह तीन छत्तीस और छत्तीस में से चार ही माइनस करना है, चार माइनस करते हैं तो आपके पास कितना आता है बत्तीस। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखें, यहाँ पे क्या हो सकता है, छः का दो सौ बावन है और पाँच का, तो यहाँ पे आपको बताना है यहाँ पे क्या है। तो यहाँ पे फिर से स्क्वायर क्यूब आपको याद रखना है, ठीक है, वहीं से। तो मैंने यहाँ पे देखा, यहाँ पे जो रिलेशन है, अगर आप छः का क्यूब प्लस छः का स्क्वायर करते हैं, इनको जोड़ते तो आपको दो सौ बावन मिलेगा। छः का क्यूब क्या होता है, दो सौ सोलह होता है, इसमें छः का स्क्वायर छत्तीस जोड़ेंगे तो आपको क्या मिल रहा है, ये आपका टू फिफ्टी टू मिल रहा है। तो आपको लॉजिक समझ में आ गया, यही लॉजिक यहाँ भी फॉलो होगा। तो पाँच का क्यूब करेंगे प्लस पाँच का स्क्वायर इसमें ऐड कर देंगे, तो ये one twenty five plus twenty five होगा, तो आपके पास कितना आ जाएगा यहाँ पे वन फिफ्टी आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा वन फिफ्टी। ठीक है, आप मेरा लॉजिक देखने से पहले खुद से सॉल्व करें, हो सकता है आपका और मेरा लॉजिक अलग-अलग हो सकता है, आपका लॉजिक मुझसे आसान हो सकता है, आंसर लेकिन सेम ही आएगा। ठीक है, आंसर एक ही आएगा। तो आप इस तरीके से पहले खुद सोचिए फिर लॉजिक देखिए, अगर आपको नहीं आ रहा है तो फिर आप क्वेश्चन को देखें, लॉजिक देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे आपको बताना है यहाँ पे क्या होगा, बावन दो सौ इक्कीस है और ऐसे ही यहाँ पे आपको बताना है यहाँ पे क्या हो सकता है। यहाँ पे सोचिए आप क्या हो, क्या क्या हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे जो लॉजिक नज़र आ रहा है मुझे, यहाँ पे अगर आप बावन को चार से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, बावन को अगर चार से मल्टीप्लाई करते हैं और बावन का वन फोर्थ ऐड करते हैं तो आपको क्या मिलेगा, ये दो सौ इक्कीस मिलेगा। कैसे, बावन को चार से मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ आठ आएगा और इसका वन फोर्थ कितना होता है, तेरह हो जाएगा, तेरह चक्को बावन, तो दो सौ आठ में तेरह जोड़ते तो आपको क्या मिलता है, दो सौ इक्कीस मिलता है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया क्या लॉजिक है। अब नेक्स्ट में यहाँ भी यही लॉजिक होना चाहिए, तभी तो यहाँ हम क्वेश्चन में लगाएंगे इसे, तो दोनों में सेम लॉजिक होना चाहिए। तो चौंसठ को आपने किससे मल्टीप्लाई किया, चार से किया, और यहाँ पे फिर उसके बाद चौंसठ का वन फोर्थ ऐड किया। तो देखें यहाँ पे क्या आता है, तो चौंसठ को चार से मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास दो सौ छप्पन आएगा और यहाँ पे वन फोर्थ कितना हो जाएगा, सोलह, सोलह चक्को चौंसठ, तो सोलह दो सौ छप्पन में दो सोलह ऐड करेंगे तो आपके पास कितना आ रहा है, टू सेवेंटी टू आ रहा है। तो अब हमने देखा यहाँ और यहाँ सेम लॉजिक से हमारा आंसर आ जा रहा है, तो इसमें भी हम वही लॉजिक लगाएंगे। तो बीस को हमने चार से मल्टीप्लाई करना है और प्लस बीस का वन फोर्थ ऐड करना है। तो यहाँ पे बीस को चार से मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास अस्सी आएगा और इसमें वन फोर्थ ऐड करेंगे तो आपके पास बीस पंच चार पंचे बीस, तो यहाँ पे अस्सी प्लस पाँच कितना हो जाएगा, पिचासी आ जाएगा। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा एटी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है यहाँ पे क्या हो सकता है। ठीक है, ये क्वेश्चन है यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे आप सोचिए यहाँ पे क्या क्या हो सकता है। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ भी ईजी है। यहाँ पे आप देखें अगर आप सेवेंटी टू लॉजिक करेंगे तो सेवेंटी टू प्लस सेवेंटी टू का हाफ ऐड करते हैं, ठीक है, तो आपको ये संख्या मिल रही है एक सौ आठ। तो सेवेंटी टू प्लस सेवेंटी टू का हाफ कितना हो जाएगा, प्लस छत्तीस हो जाएगा, तो छः दो आठ सात तीन दस, एक सौ आठ मिल गया। सेम यहाँ भी आप कर सकते हैं, एक सौ दो और 102 का हाफ आपको ऐड करना है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 102, और यहाँ पे हो जाएगा आपका दो पंचे दस इक्यावन, तो आपके पास दो एक तीन पाँच वन फिफ्टी थ्री आ गया। तो आपका लॉजिक यहाँ सेम है, तो सेम यहाँ भी फॉलो होगा। 84, 84 का हाफ यहाँ पे आप ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा 84 प्लस दो चक्को आठ, दो दूनी चार, बयालीस, चार दो छः, आठ चार बारह, तो एक सौ छब्बीस यहाँ पे आंसर आ जाएगा। यहाँ पर एक और तरीका है, यहाँ पे आप दूसरे तरीके भी से भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे ये कितना है, ये आप कह सकते हैं बारह छक बहत्तर और बारह नम्मा एक सौ आठ है, ठीक है, बारह छक बहत्तर, बारह नम्मा एक सौ आठ है। और यहाँ भी आप देखेंगे ये कितना है एक सौ दो, और ये यहाँ पे आप कह सकते हैं ये सत्रह छक्का एक सौ दो और सत्रह नम्मा एक सौ तिरपन है, ठीक है। तो यहाँ एक सौ तिरपन है, तो यहाँ भी आपका ये छः से डिवाइड होगा, तो ये आपका छः से डिवाइड होगा तो क्या होगा आपका चौ चौदह से मल्टीप्लाई करेंगे तो चौदह छक चौरासी मिल रहा है, तो यहाँ पे आपका चौदह इंटू नाइन करना पड़ेगा, चौदह नम्मा एक सौ छब्बीस। तो आप ऐसे भी सोच सकते हैं, आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। तो इसका आपका आंसर कितना हो जाएगा एक सौ छब्बीस, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है यहाँ पे क्या होगा, तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है। ये देखिए यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे आप नया लॉजिक देख रहे हैं कि नया लॉजिक और क्या क्या हो सकता है। यहाँ पे देखें सात को दो से मल्टीप्लाई किया, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह आपको सेकेंड नंबर मिला। और यहाँ पे आपको नौ को छः से मल्टीप्लाई किया, यानी कि डिजिट को मल्टीप्लाई कर रहे तो हमें नौ छक्का चौवन मिल रहा है। तो यहाँ पे आठ को सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ सत्ते छप्पन मिलेगा, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ईजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका तेरह एक सौ नौ है और चौबीस का आपको बताना है। तो यहाँ पे आप सोचें यहाँ पे क्या हो सकता है, तो यहाँ पे आप देखें अगर आप तेरह को मल्टीप्लाई करते हैं आठ से, तेरह अट्ठा कितना होता है एक सौ चार होता है। एक सौ चार में आप पाँच जोड़ते हैं तो आपको क्या मिलता है एक सौ नौ मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मिल गया मल्टीप्लाई करके। ये भी मैंने बताया था कि आपको स्क्वायर क्यूब देखना है, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई देखना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको दिमाग पे रखनी है। और यहाँ पे आप चौबीस को फिर आठ से मल्टीप्लाई करेंगे, सेम लॉजिक फॉलो करवाना है, तो चौबीस को आठ से करेंगे वन नाइन्टी टू आएगा, और इसमें आप पाँच जोड़ेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा वन नाइन्टी सेवन आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा वन नाइन्टी सेवन हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा, लॉजिक क्लियर हो गया होगा आपको। आप अब पहले खुद सोचें फिर इसको देखें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे आपको बताना है यहाँ पे क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे सोचें यहाँ पे क्या हो सकता है। तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे एक लॉजिक तो ये है सीधे सीधे, ये आपका हो सकता है, इससे पहले भी मैंने लॉजिक बताया, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप ये कह सकते हैं सेवेंटी एट प्लस सेवेंटी एट का हाफ ऐड करें तो आपके पास seventy eight plus thirty nine add करेंगे तो आपके पास कितना आ रहा है वन एक सौ सत्रह आ रहा है, ठीक है। इस और इसमें जो लॉजिक है रिलेशन है, और यहाँ भी आपका रिलेशन क्या होगा एक सौ आठ और एक सौ आठ का हाफ आप करेंगे तो आपको क्या मिल रहा है एक सौ आठ प्लस चौवन जो कि एक सौ बासठ होता है, ठीक है। और सेम यहाँ भी करेंगे नब्बे और नब्बे का हाफ करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका पैंतालीस होगा। तो नब्बे प्लस पैंतालीस आपको कितना मिलेगा, तो आप कहेंगे आपको कितना मिलेगा यहाँ पे, यहाँ पे मिल जाएगा एक सौ पैंतीस, ठीक है।
तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ पैंतीस हो जाएगा। और दूसरा तरीका ये भी था, आप ऐसे भी कर सक-, कर सकते थे, तिरछक तिरछक अठहत्तर होता है, तेरह नम्मा एक सौ सत्रह होता है, ठीक है, जो मैंने पहले लॉजिक बताया था, ये दूसरा है, तिरछक अठहत्तर और तेरह नम्मा एक सौ सत्रह आ रहा है, ठीक है। तो सेम यहाँ पे, यहाँ भी ये होगा, यहाँ पे क्या होगा आप देखें, यहाँ पे हो जाएगा पंद्रह छक्का नब्बे और पंद्रह नम्मा एक सौ पैंतीस आ जाएगा, ठीक है। नौ से ही मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, छः और नौ से डिवाइड कर रहे हैं तो हमें आंसर मिल रहा है। तो यहाँ पे आप देखें और यहाँ भी देखें, यही लॉजिक है, अट्ठारह छक्का एक सौ आठ होता है, ये लॉजिक मैं पहले भी बता चुका हूँ, और अट्ठारह नम्मा एक सौ बासठ हो सकता है, ठीक है। आप ऐसे भी कर सकते हैं, जो आपके दिमाग में पहले आए उससे करें, लेकिन आंसर आपका एक सौ पैंतीस ही आएगा, ठीक है। दोनों तरीके मैंने बता दिए, तो आप जैसे करें आपको अच्छा लगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देखें यहाँ पे क्या हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे आपको एक, यहाँ पे आपको स्क्वायर और क्यूब नजर आ रहा होगा, आप कह सकते हैं कि स्क्वायर क्यूब के आसपास है। अगर आप एट का क्यूब करते हैं और इसमें एट का स्क्वायर ऐड करते हैं, यानी कि पाँच सौ बारह प्लस चौंसठ ऐड करते हैं, तो आपके पास क्या आ रहा है, पाँच सौ छिहत्तर आ रहा है। तो सेम लॉजिक इसमें भी होगा, यहाँ पे चार का क्यूब प्लस चार का स्क्वायर ऐड होगा, तो आप करें यहाँ पे चार का क्यूब कितना होता है, चौंसठ होता है, और यहाँ पे चार का स्क्वायर सोलह, तो ऐड करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन अस्सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है यहाँ पे क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे आप सोचें यहाँ पे क्या हो सकता है, ठीक है, छः को सोलह दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो लॉजिक नज़र आ रहा है यहाँ पे ये है, तो यहाँ भी स्क्वायर का है। यहाँ पे अगर आप देखो आपको ये स्क्वायर नज़र आ रहा है, ये स्क्वायर नज़र आता है, हो यहाँ पे जो भी होगा आंसर स्क्वायर के आसपास ही है। तो सोलह है, सोलह किसका स्क्वायर होता है, चार का होता है। अगर आप छः में से दो माइनस करते हैं तो आपके पास चार आता है और चार का स्क्वायर आपको क्या मिलता है, सोलह मिलता है, ठीक है। यहाँ आपको रिलेशन पता चल गया फर्स्ट और सेकंड में क्या रिलेशन था। अब सेम यहाँ लॉजिक करेंगे तो यहाँ पे इलेवन में से हम क्या कर रहे हैं, माइनस टू कर रहे हैं, तो आपके पास कितना आ रहा है, नौ आ रहा है, और नौ का स्क्वायर क्या आ रहा है, इक्यासी आ रहा है। यहाँ पे देखने से ही आपको आइडिया आ जाना चाहिए इक्यासी सोलह है तो कहीं ना कहीं स्क्वायर ही है, ठीक है। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही एलिमिनेट कर सकते हैं क्योंकि ये स्क्वायर ही नहीं होते हैं। तो अब यहाँ पे आप करेंगे, इसमें लॉजिक लगाएंगे तो बीस में से आपको क्या करना है, दो माइनस करना है, तो आपके पास कितना आएगा, एटीन आएगा, और एटीन का स्क्वायर करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, तीन सौ चौबीस आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन तीन सौ चौबीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें यहाँ पे क्या हो सकता है, यहाँ पे आपको बताना है यहाँ पे क्या हो सकता है, क्या लॉजिक हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे जो लॉजिक नज़र आ रहा है, आप यहाँ पे देखें, अगर आप इलेवन का स्क्वायर करते हैं, इलेवन का स्क्वायर करते हैं और इसके बाद इसके बाद वाली संख्या का स्क्वायर करते हैं, बारह का स्क्वायर ऐड करते हैं तो आपको दो सौ पैंसठ मिलेगा। इलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन होता है और बारह का स्क्वायर कितना होता है, वन फोर्टी फोर होता है। इनको ऐड करें, चार एक पाँच, चार दो छः, दो, दो सौ पैंसठ मिल गया, ठीक है। तो सेम लॉजिक यहाँ भी होगा। तो यहाँ पे आप बीस का स्क्वायर करेंगे और इसके बाद वाली संख्या का स्क्वायर, ठीक है, इक्कीस का स्क्वायर। तो बीस का स्क्वायर आपके पास चार सौ होता है और इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस होता है, तो ये आपको कितना देगा, आठ सौ इकतालीस। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आठ सौ इकतालीस हो जाएगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ गया होगा लॉजिक, ठीक है। पहले आप खुद करिए, खुद से करिए, इसलिए इसके आप, इसलिए आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, फिर आप सॉल्यूशन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है तीन का बीस है, तो आपको सात का बताना है। तो यहाँ पे आप सोचें यहाँ पे क्या हो सकता है, तो यहाँ पे जो लॉजिक है यहाँ पे ये है, अगर आप तीन का स्क्वायर करते हैं, ठीक है, और उसको दो से मल्टीप्लाई करते हैं और उसमें दो ऐड करते हैं तो आपके पास आंसर मिलता है। तीन का स्क्वायर नौ हो गया, नौ को दो से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस टू ऐड करेंगे, नौ दूनी अट्ठारह प्लस दो बीस आ गया। तो आपको लॉजिक समझ में आ गया, लॉजिक क्या होगा, तो सेम लॉजिक यहाँ भी होगा, सात का स्क्वायर इंटू टू करना है और इसमें प्लस टू ऐड करना है, ठीक है। तो सात का स्क्वायर करेंगे उनपचास, उनपचास दूनी अट्ठानबे प्लस दो आपके पास कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। तो हंड्रेड आपका फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका छप्पन तीस अठहत्तर, यहाँ पे आपको बताना है, यहाँ भी आपका सिंपल है। तो यहाँ पे जो लॉजिक आप देख रहे हैं रिपीट हो रहे हैं, इसलिए मैंने आपको कहा है कि इन क्वेश्चन को करेंगे तो यही लॉजिक रिपीट होंगे और आपके लॉजिक भी क्लियर होंगे, आपके समझ में आ जाएगा। यहाँ पे आप देखें पाँच को अगर आप छः से मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि डिजिट को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो तीस मिल रहा है, तो सेम यहाँ भी होगा, डिजिट को सात को आठ से मल्टीप्लाई करना, सात अट्ठे छप्पन आएगा, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, यहाँ पे आपको बताना है तीन का इक्यावन है तो सात का क्या होगा, तो यहाँ पे आप सोच सकते हैं यहाँ पे क्या होगा। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे ये हो सकता है, अगर आप तीन का क्यूब निकालते हैं, तीन का क्यूब निकालते हैं और उसको दो से मल्टीप्लाई करते हैं और उसमें से आप तीन ही माइनस कर देते हैं तो आपको आंसर मिलेगा, ठीक है। तो देखें कैसे कैसे मैंने बताया तीन माइनस करना है। देखो तीन का क्यूब आपके पास कितना होता है, सत्ताईस होता है, सत्ताईस का दुगना करना है आपको और माइनस तीन करना है। तो यहाँ पे आप देंगे सत्ताईस का दुगना चौवन, चौवन में से तीन माइनस करेंगे तो आपको इक्यावन हो गया, ठीक है। आप पहले खुद से लॉजिक देखना फिर मेरा सॉल्यूशन देखना, ठीक है। तो हो सकता है आप दूसरा लॉजिक भी बनाएं, वो इससे ईजी भी हो सकता है, ठीक है। तो आपको अपने तरीके से सोचना है। तो और मैंने ये बताया कि एक क्वेश्चन के एक से ज़्यादा लॉजिक हो सकता है, लेकिन आंसर एक ही होगा, ठीक है। तो सेम लॉजिक यहाँ पे आप बताएं, आपको ऑप्शन भी देखने, जो आपके लॉजिक आ रहे हैं उसके हिसाब से ऑप्शन में भी आंसर होना चाहिए, ठीक है। सेवन का क्यूब करना है हमें, सेवन का क्यूब, सेवन का क्यूब करना है, ठीक है। सेवन का क्यूब, फिर इसको क्या करना है, दो से मल्टीप्लाई करना है और माइनस फिर क्या करना है, सेवन ही माइनस करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सेवन का क्यूब करेंगे तीन सौ तैंतालीस होगा, तीन सौ तैंतालीस को दो से गुणा करके माइनस सेवन करना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कितना आएगा, तीन सौ तैंतालीस, दो तीन छः, दो चौको आठ, दो तीन छः, छः सौ छियासी आ जाएगा। माइनस सेवन करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, सिक्स सेवन नाइन आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, सेकेंड ऑप्शन सिक्स सेवन नाइन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है।
तो यहाँ पे आपको बताना है, तो ये तो सिंपल सा है। यहाँ पे क्या है, तेईस का स्क्वायर, स्क्वायर से दो कम दिख रहा है मुझे, तेईस का स्क्वायर करेंगे तो आपके पास कितना आता है, पाँच सौ उनतीस आता है। पाँच सौ उनतीस में से आप दो घटाएंगे तो आपको पाँच सौ सत्ताईस मिलता है। तो नेक्स्ट यहाँ पे उन्नीस का स्क्वायर करेंगे, उन्नीस का स्क्वायर आपके पास तीन सौ इकसठ होता है, इसमें से आपका दो घटाएंगे तो थ्री फिफ्टी नाइन इसका आंसर हो जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। तो यहाँ पे सारे क्वेश्चन जो भी SSC CGL में CGL 2019 में आए थे, जो पेपर 2020 में हुआ था, वो सारे number analogy के मैंने क्वेश्चन करा दिए हैं। इसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें वर्ड analogy में कराऊंगा, उसके सारे क्वेश्चन कराऊंगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.